हैं। इसलिए एकता मंच ने शिक्षकों के ऐसे निर्णय के समर्थन में और शिक्षकों के हक हुकूक को मजबूत करने के लिए बिना शर्त राजकर्मी का दर्जा मिले, सक्षमता परीक्षा की बाध्यता समाप्त हो।
नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. बिहार शिक्षा विभाग एसीएस kk pathak बिहार की शिक्षा व्यवस्था को सुधारने में लगे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ नियोजित शिक्षक लगातार शिक्षा विरोध के खिलाफ नजर आ रहे हैं। आज राजधानी पटना में नियोजित शिक्षक आंदोलन करने वाले हैं। अपना एडमिट कार्ड जलाकर नियोजित शिक्षक ये आंदोलन करने जा रहे हैं। आपको बता दें कि नियोजित शिक्षक लगातार राज्यकर्मी का दर्जा पाने की मांग सरकार से कर रहे हैं। सरकार ने इसके लिए सक्षमता परीक्षा देने की बात कही है, लेकिन नियोजित शिक्षकों का कहना है कि बिना किसी परीक्षा लिए हुए उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाए। इस राजधानी पटना में सक्षमता परीक्षा को लेकर विवाद जो है वो थम नहीं रहा है और आज इसका प्रदर्शन भी होने वाला है। रविवार यानी आज के दिन बिहार में नियोजित शिक्षक बिहार में प्रदर्शन करने वाले हैं। जानकारी के अनुसार बिहार शिक्षा जानकारी के अनुसार बिहार शिक्षक एकता मंच की ओर से आज सक्षमता परीक्षा के खिलाफ पूरे राज्य में प्रदर्शन किया जाएगा। इसको लेकर नियोजित शिक्षक संघ की पटना में बैठक हुई है। इस बैठक में नियोजित शिक्षकों ने यह निर्णय लिया है कि सभी जिला मुख्यालय पर एग्जाम के लिए जारी एडमिट कार्ड को जलाकर विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। मंच के सदस्यों ने कहा है कि एग्जाम का बहिष्कार किया जाएगा, बिना शर्त हम लोगों को राज्यकर्मी का दर्जा मिलना चाहिए। इसके लिए सरकार को 48 घंटे का अल्टीमेटम दिया गया है। अगर हमारी मांग नहीं सुनी गई तो बड़ा आंदोलन करेंगे, विधायकों का भी घेराव करेंगे। 25 फरवरी यानी कि आज के दिन शिक्षक सक्षमता परीक्षा के प्रवेश पत्र जलाकर विरोध जो है वो दर्ज कराएंगे। शिक्षक संघ एकता मंच से ये सारे फैसले लिए गए हैं। मालूम हो कि राज्य में लाखों नियोजित शिक्षक राज्य कर्मचारी का दर्जा देने के लिए आवश्यकता सक्षमता परीक्षा की अनिवार्यता को खत्म करने की मांग पर अड़े हैं। 26 फरवरी को होने वाली सक्षमता परीक्षा का शिक्षकों ने विरोध करना शुरू कर दिया। 25 फरवरी को सभी जिलों में विरोध प्रदर्शन की घोषणा की गई है। नियोजित शिक्षक सक्षमता परीक्षा की अनिवार्यता खत्म करने के साथ बिना शर्त राज्यकर्मी का दर्जा देने की मांग जो है वो कर रहे हैं। तो एक तरफ जहां नियोजित शिक्षक सक्षमता परीक्षा नहीं देना चाहते हैं और आज इसका खास जो है वो विरोध राजधानी पटना में देखने को मिलेगा। राजधानी पटना में आज जितने भी नियोजित शिक्षक सक्षमता परीक्षा के लिए अप्लाई किए थे वो आज एडमिट कार्ड जो है वो जलाकर इसका विरोध प्रदर्शन करते हुए नजर आएंगे। आपको बता दें कि सरकार से लगातार नियोजित शिक्षक मांग कर रहे हैं राज्यकर्मी दर्जा को लेकर और आज जो है वो आंदोलन करते हुए भी नजर आने वाले हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।